यकीन नहीं हो रहा मैं इन जैसी वेब सीरीज़ का रिव्यू कर रहा हूँ। नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Mastram वेब सीरीज़ के बारे में, जिसे MX Player पर रिलीज़ किया गया है। इसमें टोटल दस एपिसोड है और ये दो जो दस एपिसोड है वो करीबन करीबन पाँच घंटे के हैं। मतलब पाँच घंटे तक गंद दिखाए जाने की भी हद होती है यार। मतलब कि, किसका दिमाग चलता है इतना। और अभी तो ये सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट सीज़न आया है। इसकी जो कहानी है फर्स्ट सीज़न में ऐसे दौर पे लाके छोड़ी गई है कि इसका सेकंड सीज़न भी लाया जा सके। जब ये सीरीज़ देख के हटा तो मेरा बड़ा मन हुआ इसके जो डायरेक्टर है उनके बारे में ज़रूर जानूं। तो इसके दो डायरेक्टर हैं, एक शशिकांत रंजन है और दूसरे प्रतीक उप्पल है। मैं कसम से कह रहा हूँ, इनको थोड़े टाइम बाद पॉर्न वीडियो वाले ये कहेंगे कि भाई आओ हमारे पास और तुम ही डायरेक्ट करो यहाँ पे पॉर्न वीडियो। अब ये सस्ता नशा फूंक कर बैठे थे क्या? तुम्हें अंदाज़ा भी है तुमने क्या बनाया है? मतलब उल्लू कम था क्या? उल्लू हो गया, ए एल टी बालाजी हो गया, ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म कम थे क्या? तुमने MX Player को भी उतार दिया इस चीज़ में, और ऐसी घटिया डायरेक्शन, ऐसी घटिया स्टोरी के साथ। स्टोरी तो क्या कहूँ यार, स्टोरी बोलना ही पाप है यहाँ पे तो। मतलब इतनी वाहियात बी ग्रेड की सीरीज़ या मूवीज़ अब बनती जा रही हैं, जैसे लोगों के पास अब कंटेंट तो रहा नहीं। अब क्या है कि लोग हफ्सी तो बैठे ही हैं, अब उनको क्या करो, ऐसी लड़कियाँ लाकर वहाँ पर जिस्मानी प्रदर्शन करो तो वही कंटेंट है, लोग वही देखने के लिए तैयार बैठे हैं। तुम्हारा इससे क्या होगा, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बढ़ेगा, लोगों को बेवकूफ़ बनाएंगे, बस यही चल रहा है अब तो। अब मैं आप लोगों से इस सीरीज़ की कहानी है, पता नहीं क्या है, उसके बारे में बात करते हैं। तो एक लड़का है राजा राम, वो लड़का है या नहीं है मैं डिसाइड नहीं कर पाया यार ये सीरीज़ देखकर। उसे इस सीरीज़ में एक राइटर दिखाया गया है और कसम से वो राइटर वही होगा जिसने ये सीरीज़ भी लिखी है। तो राजा राम पहले शुरू में क्या करता है, एक बहुत ही सिंपल साहित्य लिखता है, एक बुक लिखता है देविका की व्यथा ऐसा कुछ करके, और उसमें वो एक देविका को बड़े ही स्ट्रॉन्ग वुमन के किरदार में रिप्रेजेंट करता है। लेकिन प्रोडक्शन हाउस वाले उसकी बुक को मतलब छापने से मना कर देते हैं, क्योंकि कहते हैं कि भैया तुम ये जो कहानी है वो बहुत बकवास है। तो उसका जो प्रोडक्शन हाउस का मालिक है उसे कहता है यार राजा राम कोई अच्छी सी, कोई तड़क भड़क सी कोई चीज़ लिख जिससे लोगों के तन बदन में आग लग जाए। तो राजा राम बड़ा उदास होता है कि यार मेरी इतनी साहित्य वाली चीज़ वो ये छाप नहीं रहे, तो तड़कता भड़कता क्या लिखें। ये बात वो अपने दोस्त को बताता है, और दोस्त इसका इतना महान है, इतने महान दोस्त होते हैं, मैंने तो पहली बार देखा यार इस सीरीज़ में। वो इसको पोर्न मूवी दिखाने के लिए थिएटर में लेके जाता है, जहाँ पर इसको इंस्पिरेशन मिल सके, ये बता सके कि भाई ज़माना जो है वो इस टाइप की बुक्स लिखने में है। देखो लोगों को ये पोर्न मूवीज़ देखकर कितना जोश आ रहा है, जब तुम लिखोगे तो पढ़ने में कितना जोश आएगा। ये इंस्पिरेशन वहाँ से मिल रही है।
राजा राम ये इंस्पिरेशन लेके सेक्स स्टोरी लिखना स्टार्ट कर देता है, अपना राम मस्त राम लिखता है और क्या क्या स्टोरी लिखता है यार। मतलब अपने पड़ोस में उसने अपनी भाभी को देखा तो उसके बारे में विचार करने लगे और साथ ही साथ वो बोल रहा है, उसके साथ प्ले भी हो रही हैं वो चीज़ें। किसी भी क्या कहें कि दुकानदार में किसी लड़की को देखा तो वहाँ पे इसने अपनी गंदे विचार वहाँ दे दिए। टोटल दस एपिसोड बनाए गए हैं। कमाल की बात है, इन दस एपिसोड में कहानी कुछ नहीं चली है। तो ये दस एपिसोड सिर्फ सिर्फ कभी धोबिन के ऊपर, <laughs> कभी दुकानदार के ऊपर, कभी अपनी होने वाली वाइफ की दो सहेलियों के ऊपर, अपनी होने वाली वाइफ की बुआ के ऊपर, भाभी के ऊपर, चलती फिरती बस बस में जा रही लड़की के ऊपर, मतलब हर किसी के ऊपर इसने स्टोरी बनाई है, अपनी इमेजिनेशन दिखाई है। और इसका प्रोडक्शन हाउस, जो इसका प्रोडक्शन हाउस का मालिक है वो कहता है कि वैल्यू इन्हीं बुक्स की है, ये धड़ल्ले से बिकने जब स्टार्ट हो जाती है, तेरी जो साहित्य की किताबें हैं उसको कोई नहीं पूछता, उनकी वैल्यू दो कौड़ी की भी नहीं है, उसको एक डेमो भी दे के दिखाता है। देखो अब सीरियसली बात करते हैं, जो बुक्स होती है ना वो अच्छी बुक्स की बात करता हूँ। आप किसी भी कलाकार या फिर किसी भी खिलाड़ी या पॉलिटिशियन या बिजनेसमैन, किसी की भी आप अगर आप बायोग्राफी पढ़ते हो या उसके बारे में कुछ जानना चाहो तो उनमें एक चीज़ बड़ी ही कॉमन मिलेगी कि वो सारे के सारे बुक्स बहुत पढ़ते हैं, लेकिन अच्छी बुक्स पढ़ते हैं। तो इन जैसी सीरीज़ जो ऐसी घटिया बातों को प्रमोट करते हैं कि बुक्स जो अच्छी किताबें होती हैं उनसे कुछ नहीं होता, जो सेक्स स्टोरी होती है उनसे बहुत अच्छा पता नहीं क्या बताने की कोशिश कर रहे हैं, मुझे तो समझ आया नहीं। लेकिन ये सब बकवास चीज़ें हैं, दूर रहो इन सब चीज़ों से। अगर तुम लोगों को अच्छा में अच्छे में अपने आप में ग्रो करना है, अपनी पर्सनैलिटी, अपनी सोचने का तरीका बहुत अलग टाइप के एंगल से सोचना है, तो पढ़ना स्टार्ट करना पड़ते पड़ेगा। मतलब अच्छी किताबें पढ़नी पड़ेंगी, बहुत सारी अच्छी मार्केट में किताबें अवेलेबल हैं, तो उन चीज़ों को पढ़ना होगा। इन जैसी वाहियात सीरीज़ को देखने से या इन जैसी घटिया किताबों को पढ़ने से इंसान का दिमाग ही ख़राब होता है, उसके दिमाग में कचरा ही भरता है। और अब बात रही इन जैसी Mastram Web Series की या उल्लू पे जो भी सीरीज़ आती रही हैं, देखो यार इन लोगों के पास तो कोई काम धंधा है नहीं, इनके पास कंटेंट है नहीं, तो ये लोग क्या कर रहे हैं, ऐसी वाहियात स्टोरी, स्टोरी नहीं वाहियात कंटेंट लेके आ रहे हैं, फिर कंटेंट बोल रहा हूँ, वाहियात चीज़ें लेके आ रहे हैं आप लोगों के सामने, क्योंकि इनको अपना पेट भरना है। तो भाई आप लोग दिमाग है, कॉमन सेंस है, तो अपना वो यूज़ करो। इन जैसे के चक्कर में बिल्कुल मत पड़ो, दूर रखो यार। वो लेके आ रहे हैं उनको लेके आने दो, लेकिन जब तुम देखोगे नहीं तो वो एक टाइम उनको एहसास होगा कि हाँ यार कोई दो लोग इसको देखना ही पसंद नहीं करते, तो अपने आप बंद हो जाएंगी। कोई ये नहीं कि हम बोलें कि बंद करो बंद करो, ऐसा कुछ नहीं होता। तुम देखना बंद कर दो, अपने आप वो लाना बंद कर देंगे। तो इन सब चीज़ों से दूर रहो यार। वैसे मैं ये सीरीज़ नहीं देखना चाहता था, कहीं सोचो कि तुमने क्यों देखी, मैंने MX Player पे एक रिच मैन करके एक कोरियन Web Series देखी थी जो मुझे बहुत पसंद आई थी। इस चैनल पे आपको उसका रिव्यू मिल जाएगा, आई बेल पे आ रहे उस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो मैंने सोचा कि यार MX Player जैसे वे जिसमें मैंने इतनी अच्छी सीरीज़ देखी, बोकाल ऐसी सीरीज़ अच्छी मैंने देखी, तो क्यों ना इसको भी देखा जाए, पता नहीं ये इसमें क्या लेके आए। तो देखो जब इसका ट्रेलर रिलीज़ हुआ था उसमें जिसको ऐड लगा के प्रमोट किया था, तो उसको भी देखकर आप कोई भी मंद बुद्धि व्यक्ति भी ये बता सकते हैं कि इसकी स्टोरी क्या है। पता नहीं यार, बस ऐसे ही MX Player में जो ये चीज़ें देखी थी मैंने, इसलिए ऐसे देख लिया, कोई मेरा इंटेंशन ऐसा नहीं था। तो आप लोगों को ऐसी कोई चीज़ देखने की ज़रूरत नहीं है। और अब बात करें स्टार की, देखो यार ऐसी मूवी के आगे या सीरीज़ के आगे स्टार की बात करना ही बेकार है। तो दूर रहो यार इन सब चीज़ों से। अपने आप को सही रखना चाहते हो, अपने आप को स्वस्थ रखना चाहते हो और अपना दिमाग ख़राब नहीं करना चाहते। और पाँच घंटे कम नहीं होता यार, पाँच घंटे यार एक दो यार उल्लू ही सही, इससे तो मैं इसकी इस मामले में बात करूँ तो कम से कम वो तीस मिनट बीस मिनट की ला के ख़त्म तो कर देता है। पाँच पाँच घंटे यार वाहियात पने की, यानी मतलब कंपटीशन लगा दिया इस चीज़ में। छोड़ो यार इन सब चीज़ों को, मैं भी इसके बारे में और बात नहीं करना चाहता, मेरा भी दिमाग ख़राब हो रहा है, गुस्सा भी बहुत आ रहा है। खैर आज के लिए बस इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।